यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग उम्र निकालना सीखने वाले हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपसे कोई पूछ दे कि आप अपना उम्र बताइए कि आप जिस दिन जन्म लिए थे उस दिन से लेकर आज तक आप कितने दिन, कितने महीने और कितने वर्ष के हुए, तो आप कैसे बताएंगे? न केवल अपना बल्कि किसी का भी उम्र आपसे पूछ दिया जाए कि बताओ किसी व्यक्ति का जन्म इतना समय में हुआ है और वह व्यक्ति आज तक कितने दिन, कितने महीना और कितने वर्ष का हुआ, तो आप कैसे बताएंगे? यदि आप उम्र निकालना जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं जानते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक और ध्यान से जरूर देखिएगा। यह वीडियो जैसे ही ख़त्म होगा ना, आप उम्र निकालना बहुत ही आसानी से सीख जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो देखिए यहाँ पर किसी व्यक्ति का उम्र दिया गया है। देखिए जिस भी व्यक्ति का हमें उम्र निकालना है ना, तो सबसे पहले क्या करेंगे, उस व्यक्ति के जन्म के दिन, माह और वर्ष को नीचे में इस तरह से लिख देंगे, ठीक। तो जैसे भी मान लीजिए कि किसी व्यक्ति का हमें उम्र निकालना है और हमें यह मालूम करना है कि इस डेट तक उस व्यक्ति का उम्र कितने साल का हुआ। तो जैसे कि मान लीजिए जिस भी डेट तक किसी का उम्र मालूम करना है, जैसे कि हमें यह मालूम करना है कोई व्यक्ति है जिसका जन्म 20 तारीख आठवां महीना 2005 को हुआ है और हमें यह मालूम करना है कि वह व्यक्ति 12 तारीख पाँचवा महीना 2024 को कितने साल, कितने महीना और कितने दिन का हुआ, तो हम कैसे निकालेंगे? तो देखिए इसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, आज के जो दिन रहेगा ना, यानी कि जिस भी दिन उसका उम्र निकालना होगा उस दिन को हम इस तरह से ऊपर में लिखेंगे और उसके ठीक नीचे उस व्यक्ति के जन्म के दिन, माह और वर्ष को इस तरह से लिखेंगे, ठीक। यह बात आप सभी लोग अच्छे से पहले ध्यान रखिए। देखिए जिस भी दिन को उसका उम्र हम निकाल रहे हैं उस दिन को हम ऊपर में लिखेंगे और उस व्यक्ति के जन्मदिन को नीचे में लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर इस तरह से मैं लिखा हूँ दिन, माह और वर्ष, ठीक। तो आप इस तरह से भी चाहें तो लिख सकते हैं, इधर से भी शुरू कर सकते हैं, इधर भी आप दिन, माह और वर्ष इस तरह से भी लिख सकते हैं, ठीक। अब देखिए इतना करने के बाद हमें क्या करना है, जिधर से दिन रहेगा ना उधर से हमें घटाने का काम चालू करना है। जी हाँ, देखिए इस तरह के प्रश्न में ना अधिकांश लोगों का दिक्कत जानते हैं कहाँ पर होता है, यहाँ पर होने लगता है। जैसे कि देखिए यहाँ पर दिन बड़ा है यह वाला दिन से, यह माह भी बड़ा है उसके जन्म वाला महीना से, तो फिर हम कैसे घटाएंगे, किस तरह से हासिल लेंगे। महीना तीसरा है या इकतीसा है या अट्ठाईसा है या उनतीसा है, तो फिर हम महीना से किस तरह से हासिल लेंगे। अधिकांश लोग यहीं पर गलती करते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपका सारा डाउट भी क्लियर करूंगा कि किस तरह से हम घटाएंगे। तो सबसे पहले हमें घटाने का शुरुआत किधर से करना है, तो जिधर दिन रहेगा ना उधरे से काम लगाना है घटाने का, ठीक। तो इधर दिन है ना तो हम इधर से घटाने का काम चालू करेंगे।
अब देखिए दिन में से हमें दिन को घटाना है, महीना में से हमें महीना को घटाना है और वर्ष में से हमें वर्ष को घटाना है। तो सबसे पहले हम दिन में से दिन को घटाएंगे। अब देखिए यहाँ पर है बारह दिन, नीचे में है बीस दिन, तो बारह में बीस तो घटेगा नहीं, बारह छोटा है ना, तो यह इससे हासिल लेगा। यह किससे हासिल लेगा? तो अपने बगल वाले महीना से हासिल लेगा। अब इसके बगल में कौन सा महीना है? तो महीना है पांचवा महीना। अब हम यह देखेंगे कि पांचवा महीना में कितना दिन होता है। तो देखिए एक बात आप लोग सभी लोग याद रखिएगा, देखिए आप लोग जब भी महीना में मालूम करना होगा कि किस महीना में कितना दिन होता है, तो आप लोग इस तरह से मुट्ठी बांधिएगा और इधर से गिनने का शुरुआत कीजिएगा। देखिए जैसे कि एक, ऊपर में एक, फिर खाला में दो, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच, यह ऊपर में आ रहा है ना। तो देखिए जो भी दिन ऊपर में आएगा वह एक तीसा होगा और जो दिन खाला में आएगा वह तीसा होगा, ठीक, फरवरी को छोड़कर, ठीक। तो यह पांचवा महीना ऊपर में आ रहा है ना, तो इसका मतलब यह हुआ कि पांचवा महीना इकतीसा है। यह जो बारह है ना, इसमें इकतीस जुड़ जाएगा। तो देखिए यह इस तरह से हो जाएगा, पहले से यह बारह है और इसमें इकतीस जुड़ गया, यह एक महीना अपना हासिल दे दिया, ठीक। तो इकतीस जुड़ेगा तो क्या होगा, दो और एक मिलकर तीन हो जाएगा और तीन और एक मिलकर हो जाएगा चार। अब यह बन गया है तिरालीस। तो अब हमें बारह मले बीस को नहीं घटाना है, अब हमें तिरालीस मले बीस को घटाना है। यहाँ पर मैं ऊपर लिख देता हूँ तिरालीस। अब हमें इसमें से बीस को घटाना है, ठीक, यहाँ से हमें इसको घटाना है। तो देखिए तीन मले जीरो घटेगा, क्या बचेगा, तीन ही बचेगा। और चार मले दो घटेगा, क्या बचेगा, दो बचेगा। यह घट गया बहुत ही आसानी से। अब देखिए इस तरह से चिन्ह कीजिए। अब माह में से माह को घटाइए। तो देखिए यह पाँच महीना पहले से था, लेकिन यह एक महीना अपना हासिल दे दिया है, तो अब यह बन गया है चार महीना, ठीक। अब चार महीना मतलब हमें आठ महीना घटाना है, यह भी नहीं घटेगा, यह भी चार छोटा पड़ जा रहा है ना, तो चार भी हासिल लेगा। किससे हासिल लेगा, यह अपने बगल वाले से हासिल लेगा। महीना साल से हासिल लेगा और दिन महीना से हासिल लेगा, ठीक। अब यह किससे हासिल लेगा, तो इससे लेगा, साल से लेगा। यह साल कौन सा है, यह है 2024। तो साल से हासिल लेगा ना, तो पूरा का पूरा एक साल हासिल लेगा, ठीक। तो यह 2024 है ना, तो यह अपना एक साल पूरा का पूरा इसको दे देगा, तो अब यह बन जाएगा 2023। यह क्या बन जाएगा, तो यह बन जाएगा 2023।
यहाँ पर जरा अच्छे से समझिएगा, यह 2024 जो है अब यह क्या बन गया है, यह बन गया है 2023 और यह अपना एक साल इसको हासिल दे दिया है। अब आप लोग बताइए कि एक साल में कितना महीना होता है? एक साल में होता है 12 महीना, होता है ना 12 महीना, तो इसमें 12 जुट जाएगा। यह पहले से कितना है, पहले से है चार, पाँच था तो एक हासिल दे दिया ना, तब चार है और इसमें 12 जुटेगा, तो चार प्लस बारह मिलकर क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा सोलह। तो अब जो महीना है यह हो गया है सोलह, तब हम सोलह मले आठ को बहुत ही आसानी से घटा सकते हैं, ठीक। तब सोलह मले हम आठ को घटाएंगे तो क्या बचेगा, यहाँ पर आठ ही बचेगा, ठीक। अब हमें क्या करना है, वर्ष में से वर्ष को घटाना है। यह भी बहुत ही आसानी से घट जाएगा। देखिए वर्ष जो है ना, इसे किसी से हासिल लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि यह हमेशा बड़ा ही होगा। तो देखिए यह ऊपर में 2023 है, नीचे में 2005 है, यह बड़ा ही है, यह घट जाएगा आराम से। तो देखिए तीन मले पाँच तो नहीं घटेगा ना, तो तीन इससे हासिल लेगा। यह सिंपल जिस तरह से घटाव बनाया जाता है उस तरह से इसे घटाइए। तो देखिए तीन इससे हासिल लेगा तो यह हो जाएगा तेरह, तेरह मले पाँच घटेगा, क्या बचेगा, तो देखिए तेरह मले पाँच घटेगा तो पाँच के बाद हम गिन देते हैं तेरह कितने बार में आता है, तो आठ पाँच होता है तेरह, तो यहाँ पर हो जाएगा आठ। उसके बाद देखिए यहाँ पर यह दो जो है एक इसको हासिल दे दिया है तब बन गया है यह एक। जीरो मले जीरो घटेगा जीरो, दो मले दो घटेगा जीरो। यह आया क्या है, तो देखिए यह आया है तेईस दिन आठ महीना और अठारह वर्ष, ठीक। तो जिस भी व्यक्ति का जन्म बीस तारीख आठवां महीना 2005 को हुआ है, वह व्यक्ति बारह तारीख पांचवा महीना 2024 को तेईस दिन आठ महीना और अठारह साल का होगा, ठीक। तो इस तरह से हम बहुत ही आसानी से किसी भी व्यक्ति का जन्म तिथि से हम यह मालूम कर सकते हैं कि वह व्यक्ति आज के दिन में या फिर आज से पाँच वर्ष बाद भी वह कितने दिन, कितना महीना और कितना वर्ष का होगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आप उम्र निकालना सीख गए होंगे तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको उम्र निकालना आया कि नहीं। फिर मिलेंगे आपसे बहुत जल्द किसी अगले वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।